नमस्कार दोस्तों आज के कारिक्रम में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त रितिका सैनी आज जिस विशे पर हम चर्चा करने वाले हैं उसका उलेख हमारे वेदों में भी वर्नित है जी हाँ आयूरवेद आयू और वेद इन दो शब्दों के मिलने से जो ये शब्द बना है न इसका अर्थ है जीवन विज्यान आज एक ऐसे ही विशे पर हम बातचीत करने वाले हैं और विशे है आयूरवेद से सुधरता जीवन और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है डॉक्टर रीना अरोडा जो कि स्वयम एक आयूरवेदिक क्लिनिक भी चलाती है आपका बहुत-बहुत स्वागत है डॉक्टर रीना हमारे स्टूडियो में धन्यवाद सबसे पहले जो प्रश्ण में आपसे जाना चाहूंगी वो यह है कि अगर आयूरवेद को हम सरल शब्दों में जानना चाहेंगे तो कैसे जान सकते हैं आयर्वेद अर्थात आयू का वेग यानि कि जिससे हम जान सकते हैं कि हमें कैसे रहना चाहिए कैसे हमें खाना चाहिए और क्या करना चाहिए आयर्वेद की परिवाशा यही है स्वस्थत से स्वास्त रक्षणम आतुरस से विकार प्रश्मरम चाहिए जिससे स्वस्त व्यक्ति को स्वस्त कैसे रखा जाए और रोगी व्यक्ति का रोग कैसे दूर किया जाए तो इस तरह से इसमें पूरा दिन चर्या वर्नित है कि हमें कैसे पूरा क्या दिन चर्या फॉलो करनी चाहिए और क्या करना चाहिए हमें तो आपको लगता है कि आयुर्वेद के अनुसार अगर कोई दिन्चरिया फॉलो करना चाहे उसके अकॉर्डिंग चलना चाहे तो आयुर्वेद के अनुसार हमारी जो दिन्चरिया है वो कैसी होनी चाहिए आयुर्वेद के अनुसार हमें ब्रह्म हूरत में उठना चाहिए उसके बाद आप शोच वगरा जाएए, उसके बाद योगा कीजिए, या कोई भी वियाम आप कर सकते हैं, और उसके बाद आप प्रति दिन नस्य का सेवन कीजिए, नस्य यानि जो ओशद नाक के थू जाती है उसको नस्य कहते हैं, नस्य के कई बैनेफिट्स हैं, यह सिरफ बिमारों को नहीं देते हैं हम लोग स्वस्त वक्ति भी डेली दो बुंदें अगर तेल की नाक में डालते हैं अनु तेल की तो उससे ग्रेंग ओफ हेर्स को प्रिवेंट कर सकते हैं और बालों का ज़ड़ना आजकल बहुत एक कॉमन समस्या है उसको बचा सकते हैं आखों की बॉष्णी है जो बहुत अच्छी रहती है इससे और नर्वस सिस्टम के तरपन के लिए यानि कि उसके पोशन के लिए नश से बहुत अच्छा काम करता है और फेस के जो ग्लो को मेंटेन करने के लिए भी नश से बहुत अच्छा काम करता है हम लोग जो पारलर में फेशि श्रोता है ना वो बिल्कुल हमारे रेडियो से चिपक कर बैट गए होंगे कि जो नैचरल ग्लो है ना हम कैसे ला सकते हैं युवा शुरताओं को इस आयरवेदिक दिन चरया को फालो करना चाहिए अगर वो अपने यूथ को बहुत लंबे समय तक मैंटीन करना चाहते हैं तो इसकी बॉड़ी भी बहुत सॉफ्ट होती है ऐसे ही अगर आप डेली नहीं तो वीक में एक बार अगर मसाज करवाते हैं या जिसे अभ्यां कह सकते हैं तो आपकी बॉड़ी की जो मसल्स है वो टोन अप रहेंगी उनका सर्कुलेशन इंप्रूवड होगा आप बैटर काम क कर पाएंगे जो ऑफिसेज की थकान है या जो स्टूडेंट्स भी थक जाते हैं बैठे बैठे कई को बैके की प्रॉब्लम हो जाती है इनके क्योंकि वायू बढ़ जाता है बैठने से सारा दिन अगर आप बैठे रहते हैं तो अगर आप मसाज अभ्यां करवाते हैं तो उ इसको प्रिवेंट करने के लिए बहुत अच्छा है अगर आपको डेली जैसे काजल वगरा लगाते हैं तो सोविर अगर अविलेबल हो तो उसको आप यूज करें तो आइस के लिए बहुत अच्छा है किसी भी तीक्स नंजन को अगर आप रात को लगाते हैं तो आखो की इतनी भी गंदगी है इतना पॉल्यूशन से या वैसे भी हो सब निकल जाती है जी प्लकुल ऐसे ही एक गंडूश मैंचंड आयरवेद में जिसमें तेल को मुह में भरके और उसको धारन करते हैं जब तक हम कर सकते हैं जब तक आखों में पानी ना जाए या कंफर्टेबल जब तक आप हो उसको आप रोकिये मुह में उसके बाद आप उसको फैंक के और सिंपल कारगल कर सकते हैं गरम पानी से ये जो दातों के लिए स्ट्रेंथनिंग के लिए गंडूश बहुत अच्छी चीज है कैविटीज नहीं बनती जल्दी और नाज जिनकी वीक होते हैं बहुत जादा ब्रिटल टीथ होते हैं जल्दी से टूटते हैं उसको लंबा लाइफ दिने के लिए गंडूश एक बहुत अच्छी नेच्छल थेरापी है ऐसे ही दंधावन हम कर सकते हैं जिसमें हम मंजन कर सकते हैं या करंज, कादिर या नीम के पेड से हम दातुन कर सकत हैं यह जो नीम के दातुन करते हैं वो एक नेचरल एंटिवाटिक है तो इसलिए अंदर कैविटीज बनने के चांसे बहुत कम होते हैं अगर नीम के आप दातुन करते हैं बच्चे हर एक मेल के बाद ब्रश भी नहीं करते हैं तो आपको जब भी आप कुछ खाएं तो बनाओ वाली जिंदगी में अगर हम आयुवेत के नजर ये से अपनी जीवन शैली रखना चाहें तो हमारी जो जीवन शैली वो कैसी होनी चाहिए आज की दौड भाग की जिंदगी में मैंने देखा है कि जो लोग ऑफिसे में जॉब करते हैं यह बहुत बीजी हैं उनको ट्वालेट जाने का भी टाइम नहीं होता जीवन अर्जिस को भी रोकते हैं यह बहुत गलत है आपको उनको सप्रेस नहीं करना है जैसे आपको मोशन आया है तो लोग बठे रहते हैं फिर गैस बनती रहती है बोड़ी में टॉक्स डिपॉजिट होते जाते हैं कभी उनका सिर्दर होता है कभी उनको इंडैशन होता है हमारी बुक्स में तो इतना भी मेंशन है कि अगर आपको मोशन आया है और आप ट्वालेट नहीं जाते और आपको रूटीन बन चुका है कि आप मोशन आया है और आप नहीं जा रहे तो आपको टीवी तक हो सकती है वो टीवी बिजी हैं कि ये करके जाता हूँ ये करके जाता हूँ तो उसके बहुत सारे side effects हैं और इसी तरह से जो भूग लगती है या प्यास लगती है या किसी को छींक आ रही है और वो छींक नहीं पा रहा है किसी मीटिंग में है या कुछ है तो facial paralysis तक हो जाता है इसको रोकने से और बहुत ज्यादा नीद आ रही है आप रतेज जाग जाग की काम कर रहे हैं तो उसके वी आपको विहानक प्रना मम भूगतने पर सकते हैं इसी तरह से किसी बार रहे है या उल्टी भी दे रही है तो आप उल्टी भी करने नहीं झांपार तो यह तो natural urges हैं, लेकिन क्या आयरुवेद के अनुसार कुछ ऐसी भी urges हैं, जिनको हमें धारन करना चाहिए? हाँ, ऐसी भी कुछ urges आयरुवेद में mentioned हैं, जैसे कि हमें क्रोध को धारन करना चाहिए, आजकर लोग बहुत loose temper हो जाते हैं, जरासा भी कुछ road पे हो जाए तो murder तक हो जाता है road जाहिए, ठीक है, ऐसे ही इर्शया को धारन करना चाहिए, किसी की चीज से आप मत जलिए, इनको आप धारन कीजिए, यह धारनिये वेग है, आयरुवेद के अकॉर्डिंगली इनको धारन करने के लिए बताया है हमारे बुक्स में, आप खुद ही सोचिए, अगर लोग इन वेगों को धारन करना शुरू कर देंगे, तो हमारे सुसाइटी में जितनी करप्शन है व आप कंट्रोल कीजिए थोड़ा, माफ कर दीजिये यह करोद को धारन करना, इश्या आपको हो रही है किसी से, क्यों जल रहे है आपकी जिए आपको अपनी एनरजी वेस्ट कर रहे हैं और बिनाबात की अपनी प्रोग्रेस को रोक रहे हैं अपनी contentment से अपनी ग्रोध कीज किसी को देख के जलिये मत ऐसे ही आप एहंकार मत किजिए कि अपनी ग्रोथ में अगर आपको थोड़ा भी आप प्रोग्रेस कर गए तो आप सचे मैं ही मैं हूं तो वो गलत है ऐसे ही निरलज्जिता मालों कोई टीज आज का लीव टीजिंग बहुत करते हैं लोग गर्ल्स के आपको से आपको कोई सब्सक्रेश करते हैं सरे लिजिए उसके इनलों बाबग़ों को सब्सक्राइए 2альное하겠습니다 करें तो में रहें इन आपको वायगे गलेक हैं वहार किये वह यह जो आपको दारन अब्सक्राइश के पाएं गर आपको श्त्राइट को क्या खाना हैं और अगर तो शायद यह समाज पूरे वर्ल्ड में सबसे जादा फस्ट नंबर पे होगा हमारा भारत क्योंकि आयरवेट जो है भारत की देन है रश्या के कुछ डॉक्टर से मिली देख वर्ड आयरवेट कॉंफरेंस में उनका कहना था कि वह आयरवेट को अपने देश में इसलिए ला सने वह आयरवेट के और बढ़ता जा रहा है तो जहां तक हमें ग्यात है कि एलोपैती में तो साइड एफेक्ट होते हैं लेकिनि-एउरवेद में साइट इए यह विरह कहां तक सिए आयरवेद में साइड इफेक्ट बहुत कम होते हैं पर फिर भी मैं इतना कहूंगी कि आप किसी भी चीज को बिना डॉक्टर की सला के मत लीजिए। इवन मैंने देखा है आज कर लोग अपने आप जाते हैं स्टोर पे अलोविरा पीना शुरू कर देते हैं। आवला पीना शुरू कर देते हैं। अलोविरा से हैवी ब्लीडिंग होती है। तो आप सोचिए जिन लेडिस को पहले ही यह प्रॉब्लम है और वो अगर अलोविरा पीती हैं बिना वैद्दे के परमर्ष के तो उसके कितने साइड इफेक्स उनको भुगतने पड़ सकते हैं। तो किसी भी चीज को आप अंडर एस्टिमेट मत कीजिए। चाहे वो जीरा है चाहे वो धनिया है चाहे वो कुछ भी है। यह सब मेडिसन हैं हमारे लिए। जी बिलकुल और आपने बहुत ही अच्छी बात कही है कि कोई भी चीज लेते हुए या फिर वो आयूरवेदिक हो या फिर वो एलोपेथी से रिलेटिड हो आप चिकित्सक के परामर्ष के अनुसार ही उसको लीजिए। इसमें कुछ तिथ्यां एसी मैंशन हैं जिसमें आपको मेटिंग नहीं करने चाहिए। आपको किसे अच्छी अर्जिस हैं जो हमें रोकनी चाहिए। जो हमें नहीं रोकनी चाहिए और आपने बताया कि आलोपेथी के साइड इफेक्ट्स भी होते हैं और आयुरवेद चिकित्सक के परामर्ष के अनुसार अगर हम लेंगे तो उसके साइड इफेक्ट्स भी नहीं हम देख पाएंगे और इसी के साथ में यह भी जाना का या फ्रोजन कर्ड लेने का फ्रोजन कर्ड में उसके बेक्टीरिया सारे मर जाते हैं तो जिस बेक्टीरिया के लिए हम दहीं को खाते हैं मतलब हैल्दी बेक्टीरिया अंदर इंजेस्ट करने के लिए वो तो पहले ही सारे खतम हो चुके हैं तो फ्रोजन कर्ड अगर आ दहीं खाते हैं रूटीन में उनको दहीं मिश्ट्री आमला देशीगी यह शहद इनमें से कुछ भी एक चीज थोड़ी सी डाल के उसके बाद दहीं खाने जाहिए जो तक्र है यानि के जो चाच है आजकल की लेंग्विज में यह बहुत ज्यादा फाइदेमंद है इसको अमर दोक्टर रीना जी ने भी कहा कि यह एक अमरित के समान है तो इस भरी गर्मी में भी हमें कूल कूल का एहसास होगा इसमें में कुछ चीजें आपको और बता दूंगी ऐसे इतनी गर्मी में आप लोग कोल ड्रिंग्स या आइस क्रिम्स की बजाए अगर गुंद कतीरा ले आम पनना ले या जल जिराद ले यह जो यह शिकनजवी ले निम्बू की यह नेचुरल ड्रिंग्स आपको ज्यादा थंड़क प्रवाइड करेंगे बजाए कोल ड्रिंग्स के इस रफ एक्स्ट्रा कैलोरी हैं बोडी के लिए इनका कोई थंड़ापन का तसीर नहीं किसी क जी बिल्कुल जैसे कि आजकल बच्चे जो होते हैं वो कोल ड्रिंग्स की और ज्यादा उनका जो रुझान है वो रहता है कि घर्मी लग रही है तो मम्मी कोल ड्रिंग फ्रिज में होनी ही चाहिए तो यह आपने अच्छा उसका उसका आप्शन बताया है कि हम नीमू की शि होता है तो मुंग सावुत डाल का अगर सेवन करता है तो उसको उसके कमी है किसी भी दूद के कंटेंट्स की वो नहीं होगी यह एरवेत के अगॉर्ट की डाल सबसे कम फायदेमंद लिकिन जैंट्स के लिए अच्छी है यह वैसे रुटीन में अगर इसको देखा जाए ब के दाध्र कर दाष्य दियुदक कि चीज तो मटाल कोष्टीर कि भर दिचाय नुक्सान हो सकता है तो इसको थोड़ा सा कम ऌगेजिए ज इंवी तिल धिमाग कि लिए अच्छी है लेकिन तिल का तेपने खaltung के लिए अच्छा थ है लैकिन आप अगर उसको ब्रेइन टॉनि तो बहुत अच्छी बहुत नुकसान दायक है तक्र पीते हैं तो बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द है तो इसलिए तासीर आपको चीज़े से मैं आपको बता रही हूँ गेहू है यह बहुत ज़्यादा पॉस्टिक है लेकिन अगर आप तेल में गेहू की पूड़ियां बनाते हैं तो बहुत नुकसान दायक है मतलब उसको तेल में के साथ गेहू का सेवन आपको नहीं करना चाहिए ऐसे ही दूद के साथ आपको कभी भी खटी जिजे नहीं लेना चाहिए जो आजकर लोग शेक्स लेते हैं या फ्रूट्स लेते हैं दूद के साथ एवन अख्रोड भी मेंचेंड है कि दूद के साथ नहीं लेना चाहिए कटल नहीं लेना चाहिए मूली के बाद दूद नहीं पीना चाहिए आपको लहसून अगर आपने बहुत ज़्यादा खाया है तो इसके साथ भी आपको दूद नहीं लेना चाहिए मतला वो खराब करता है और इसी तरह से जैसे देश के कोडिंग लिया में खाना खाना जैसे हम क्लाइमिट में रहते हैं जैसे बहुत ठंडे देशों में जो रहते हैं उनको ओईली और थोड़ा हैवी फूट ज्यादा बेटर रहेगा और जो बहुत गरम देशों में रहते हैं उनके लाइट और बहुत ठंडी तासीर वाला खाना जो है वो फायदे मंद होगा अच्छा जब हम ठंड होती है तो हमें आइसक्रीम खाने का बड़ा मन होता है त जिसकी वज़ा से बॉड़ी में टॉक्स डिपोजित हो जाते हैं और फिर बाद में वो किस डिजीज की फॉर्म में निकल कर बाहर आते हैं जी बिल्कुल और आज आपने जो कॉम्बिनेशन बताए है मुझे लगता है कि यह काफी अच्छे कॉम्बिनेशन से क्योंकि मुझे लगता है कि यह जो कारेक्रम के जरी आपने जो बताए कॉम्बिनेशन यह हमारे जो श्रोता है उनके लिए काफी लाबदायक भी सिध होंगे अगला जो प्रशन में आप से करना चाहूंगी वो यह है कि जिनकी दिन चर्या जो है वो इतनी निमित नहीं होती है उनक उने की दिन चर्या जादतर निमित होती है तो आप कोशिश कीजिए कि अपने मेल टाइमिक्स को मेंटेंड रखिए और दूसरा फूर्ट्स वगरा ज्यादा लीजिए वाटर इंटेक कीजिए और योगा वगरा को जरूर इंटूर कीजिए ताकि जो आप गलट डाइट्स जो कुछी पसंद नहीं है तर भी एम फोर्च करते हैं नहीं बहुत फायदे मन्दा इसको आप खाओ जिए बिलकुल बिलकुल भाई आज़ आज़ मम्या जो होती है वो बदचों के पीछे नहीं यह साग जो है वो काफी फायदे मन्दा इसको खाना चाहिए तो हाँ इसके काम काम हो जाए आपका हरदे विरुद भी ना हो यानि कि आपके रुची के नुसार हो आपका खाना और वो हेल्थ के अकॉर्डिंग लिए बिलकुल क्योंकि कहते है जो दिखता है वो भिकता है यानि अगर देखेगा अच्छा तो हम खा भी पाएंग गो से बिलकुल सही क आपने कि हर्दे विरुदी खाना में बिलकुल नहीं खाना चाहिए अगर सही ढंक से अगर हम थाली में पेश करेंगे तो शायद बच्चा क्या हम भी खा जाएंग उसको एक कोष्ट विरुद खाना काते हैं लोग आज कल यानि कि जिसको बहुत प्रॉब्लम है और जिसको यह को ज्यादा डाइट चाहिए बहुत Elijah सा और बिलकुल ॅधका सा खाना ले रहे हैं कुछ बहुत बहुत ज्यादा करते हैं उनको खाना कहाना चाहिए और दूसरा उनको इपने तो अपने जैसा हमारा डेजक्तिव सिस्टम है उषकी कंहाद ले लेना चाहिए अमें अअ अपनी ही डाइट के अकॉर्डिंग और अपने शरीर को ध्यान में रखते हुए हमें जो है अपनी डाइट फॉलो करनी चाहिए तो अभी आपने जैसे बताया है कि हमें कौन सी डाइट आयुर्वेद के अनुसार हमें फॉलो करनी चाहिए हमें योगा अभ्यास करना चाहिए अपने शरीर को देखते हुए, अपनी डाइट को देखते हुए, हमें कैसा भोजन करना चाहिए, तो जो यूवा पीडी इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहती है, तो क्या समभावनाएं हैं आयूरवेधिक करियर में, अगर अपना करियर तलाश रहे हैं आयरवेद में करियर के लिए बहुत अच्छी ऑप्शन्स है क्योंकि अब डब्ली एचो के साथ भी गौर्मेंट ने टाइब किया है कि इंटरनेशनल लेवल पे इसको सर्टिफिकेशन मिल जाएगा योगा और आयरवेद को तो अगर आप आयरवेद को अपना करियर अपनाना चाहते हैं तो इसमें आप B.A.M.S कर सकते हैं उसके बाद M.D. कर सकते हैं PhD तक कर सकते हैं Research papers लिख सकते हैं आप, अपना क्लिनिक चला सकते हैं, गशम और जॉब में जा सकते हैं, Kayla जा सकते हैं, टीछिंग में जा सकते हैं, कहीं रिसर्च लीओडरीस हैं जिसमें क्योंकि government ने एक अलग ministry बना दी है इसमें इसी को progress करवाने के लिए जी बिलकुल जैसे कि आपने बताया कि करियर की संभावना यह तो बहुत है लेकिन अगर कोई शिक्षा प्राप्त करना चाहता है तो कोई ऐसे सरकारी संस्थान जिनका आप उले करना चाहेंगी तीन में सरकारी संस्तान है हमारे जैसे एक जामनगर है जामनगर में गुजरात आयरवेदि उन्वस्ट्री ऐसे ही जैपुर में है नेशनल इंस्टूट ओफ आयरवेदा ऐसे बनारस हिंदू इन्वस्ट्री में भी आयरवेद का बड़ा कॉलेज है और इसमें पीजी भी है और भी कहीं कॉलेजिस है महराष्ट्रा में वितलक आयरवेदिक कॉलेज है और कहीं केरला वगरा में बहुत सारे कॉलेजिस है लेकिन यह जो मैंने में में बताएं है आपको इसके अलावा भी बहुत कॉलेजिस हैं अगर करियर की संभावनाएं जो यूवा लोग तलाश जाएं इसमें और जो शिक्षा ग्रेंड करना चाहते हैं तो उनके लिए भी संभावनाएं बहुत हैं तो जाते-जाते आप हमारी यूवा पीडी को क्या संदेश देना चाहेंगी मैं यूवा पीडी को यही संदेश देना चाहूंगी कि अगर आप जादा समय तक अपने यूत को मेंटेन करना चाहते हैं, तो आप इस पूरी दिन चरिया को फॉलो कीजिए, जंक फूर्स छोड़ देजिए, और आज कल लोग करियर को छोड़ के कुछ गलत अक्टिविडेज में जल्दी लग जाते हैं, उनको छोड़ के अपने करियर में ध्यान दीजिए और एक ही करना है, तो आप हमारी स्टूडियो में आई और इस महत्वपून विशे पर हमसे बात चीत की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद, तो दोस्तों आज हमने एक ऐसे ही महत्वपून विशे पर बात की, कि किस तरह से आयुर्वेद से हम अपने जी को दीजिये इजाज़त, नमस्कार! और वेद, इन दो शब्दों के मिलने से जो ये शब्द बना है ना, इसका अर्थ है, जीवन विज्यान! आज एक ऐसे ही विशे पर हम बातचीत करने वाले हैं, और विशे है आयुर्वेद से सुधरता जीवन! और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद हैं, डॉक्टर रीना अरोडा, जो कि स्वयम एक आयुर्वेदिक क्लिनिक भी चलाती हैं! आपका बहुत-बहुत स्वागत है डॉक्टर रीना हमारे स्टूडियो में! धन्यवाद! सबसे पहले जो प्रश्ण में आपसे जाना चाहूंगी वो ये है कि अगर आयुर्वेद को हम सरल शब्दों में जानना चाहेंगे तो कैसे जान सकते हैं? आयरवेद अर्थात आयू का वेग यानि कि जिससे हम जान सकते हैं कि हमें कैसे रहना चाहिए कैसे हमें खाना चाहिए और क्या करना चाहिए आयरवेद की परिवाशा यही है स्वस्थत से स्वास्त रक्षनम आतुरस से विकार प्रश्मरम चाहिए यहने कि जिससे स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ कैसे रखा जाए और रोगी व्यक्ति का रोग कैसे दूर किया जाए तो इस तरह से इसमें पूरा दिन चर्या वर्नित है कि हमें कैसे पूरा हमें क्या दिन चर्या फॉलो करनी चाहिए और क्या करना चाहिए हमें तो आपको लगता है कि आयुर्वेद के अनुसार अगर कोई दिंचर्या फॉलो करना चाहे उसके अकॉर्डिंग चलना चाहे तो आयुर्वेद के अनुसार हमारी जो दिंचर्या है वो कैसी होनी चाहिए आयरवेद के अनुसार हमें ब्रह्म महूरत में उठना चाहिए उसके बाद आप शोच वगरा जाहिए उसके बाद योगा कीजिए या कोई भी वयाम आप कर सकते हैं और उसके बाद आप प्रति दिन नस्य का सेवन कीजिए नस्य यानि जो औशद नाग के थुरू जाती है उ बालों का जढ़ना आज कल बहुत एक कॉमन समस्या है उसको बचा सकते हैं आखों की रॉष्णी है जो बहुत अच्छी रहती है इससे और नर्वस सिस्टम के लिए यानि कि उसके पोशन के लिए नस्य बहुत अच्छा काम करता है और फेस के जो ग्लो को मेंटेन करने के ल अगर आप ग्लो की बात कर रहे हैं तो मुझे लगता है जो यूवा श्रोता है ना वो बिलकुल हमारे रेडियो से चिपक कर बैट गए होंगे कि जो नैच्रल ग्लो है ना हम कैसे ला सकते हैं यूवा श्रोताओं को इस आयरवेदिक दिन चर्या को फालो करना चाहिए अग इसमें जैसे हम बच्चे की मसाज करते हैं तो इतना एक्टिव रहता है और उसकी बॉड़ी भी बहुत सॉफ्ट होती है ऐसे ही अगर आप डेली नहीं तो वीक में एक बार अगर मसाज करवाते हैं या जिसे अभ्यां कह सकते हैं मालिश जो है तो आपकी बॉड़ी की जो म मसाज अभ्यां करवाते हैं तो उससे आपको इसमें बहुत ज्यादा आराम मिलेगा ऐसे ही एक अंजन मेंशन है हमारी दिन चरया में जैसे वीक में एक बार अगर आप रसांजन का सिवन करते हैं तो आखों में जो केटरेक्ट वगरा की प्राब्लम आजकल कॉमन होई पड किसी भी तीक शनजन को अगर आप रात को लगाते हैं तो आखों की जितनी भी गंदगी है इतना पॉल्यूशन से या वैसे भी हो सब निकल जाती है जी जी प्लकुल ऐसे ही एक गंडूश मेंशन है जिसमें तेल को मूह में भरके और उसको धारन करते हैं जब तक हम कर सकते हैं जब तक आखों में पानी ना आ जाए या कंफर्टेबल जब तक आप हो उसको आप रोकिये मूह में उसके बाद आप उसको फैंक के और सिंपल कारगल कर सकते हैं गरम पानी से यह जो दातों के लिए स्ट्रेंथनिंग के लिए गंडूश बहुत अच्छी चीज है कैव जी बिलकुल बिलकुल दातून के आप बात कर रहे हैं तो जो हमारी जो दादी नाना नानी होते थे वो उस समय में दातून ही करते थे वो तो आजकल जो है वो चलन चल गया है टूथ पेस्ट का और आए दिन जो है डेंटिस्ट के यहां पर हम कैविटीज की समस्या लेकर बेठे रहते हैं यह जो नीम के दातून करते हैं वो एक नेचुरल एंटिवाटिक है तो इसलिए अंदर के बनने के में दातून करते हैं बच्चे हारेक मेल के बड़ पी नहीं करते हैं जी बिलकुल तो जब भी आप कुछ खायें तो कोशिष कीजी आप गार्गल कीजिए और अगर आप नीम का दातुन करेंगे तो cavities बनने के chances भी बहुत कम हो जाएंगे आपके रीना जी आप बता रहे हैं कि किस तरह से आपने नस्य बताया गंडूश बताया लेकिन आज की दोड़भाग और तनाव वाली जिन्दगी में अगर हम आयुवेद के नजर्ये से अपनी जीवन शैली रखना चाहे तो हमारी जीवन शैली वो कैसी होनी चाहिए आज की दोड़भाग की जिन्दगी में मैंने देखा है कि जो लोग ऑफिसे में जॉब करते हैं ये बहुत बीजी हैं उनको एवन ट्वालेट जाने का भी टाइम नहीं होता वो नेच्रल अर्जिस को भी रोकते हैं ये बहुत गलत है आपको उनको सप्रेस नहीं करना है ज अर आपको बन चुका है कि आपको नहीं जारें तो आप़को टीवी तक हो सकती है वो टीवी के स्म्टम्स हो सकते हैं मतलब यह आप मानिए के जूरूज नहीं कि आपको okayणे वाले टीवी हो व्लाज़ब eto या किसी को छींक आ रही है और वो छींक नहीं पा रहा है किसी मीटिंग में है या कुछ है तो फेशल परल्सिस तक हो जाता है इसको रोकने से और अगर आपको बहुत ज़्यादा नीद आ रही है आप रातें जाग जाग के काम कर रहे हैं तो उसके भी आपको भ्यानक प्रना या फिर motion हो ना तो यह तो natural urges हैं लेकिन क्या आयरवेद के अनुसार कुछ ऐसी भी urges हैं जिनको हमें धारन करना चाहिए हाँ ऐसी भी कुछ urges आयरवेद में mentioned हैं जैसे कि हमें क्रोध को धारन करना चाहिए आजकर लोग बहुत loose temper हो जाते हैं जरासा भी कुछ road पे हो जाए तो murder तक हो जाता है road जाहिए ठीक है ऐसे ही इरश्या को धारन करना चाहिए किसी की चीज से आप मत जलिए अपनी progress कि आप धारन कीजिए ये धारनिये वेग है आयरवेद के कॉडिंगली इनको धारन करने के लिए बताया है मारे बुक्स में जी आप खुद ही सोचिए अगर लोग इन वेगों को धारन करना शुरू कर देंगे तो हमारे सुसाइटी में जितनी करप्शन है वो खतम हो जाए से क्यों जान वेट पर खार को हुआ है वर किसी से युआ जल रहे हैं किसी चैनल प्रेंपनी वेस्ट कर रहे हैं और गाषा Maintenant से अपनी से तो देख केजहिए कि अशे ही आप ऐन कर गाहें मत किजिए की अक्रोन किजिए क्रोट अगर आप को थोड़त कर कर गएं तो आपनी और मदर्स को जैसे आप देखते हैं, वैसे ही दूसरों को देखिए, ऐसे ही लोब करना, बिना बात के आपको अगर कोई चीज नहीं मिल रही है, और आप लालच ही लालच आपको आता जा रहा है, उस चीज को आप धारन कीजिए, उसको रोकी आप, और शोक करना, जैसे आप कोई चीज पता है, कि आप किसी चीज का रीजें जानते हैं क्यो हुआ है, फिर उसके बावजुत हैं और उसी में हैं स्ट्रेस होगा, आप को होगा, डिप्रेशन होगा, मानसिक रोग होगे, तो ये मानसिक वेग हैं सारे, इनको आप दारण कीजिए, खुज समझिए अग अगर आप देखें कि आपको क्या खाना है कैसे रहना है तो शायद यह समाज पूरे वर्ल्ड में सबसे जादा फर्स नंबर पर होगा हमारा भारत क्योंकि आयरवेद जो है भारत की देन है रश्या के कुछ डॉक्टर से मिली देख वर्ड आयरवेद कॉंफरेंस में उनका कह जाना था कि वह आयरवेद को अपने देश में इसलिए लाना चाहते हैं कि उनका जो हेल्थ सेक्टर है उस पर जो एक्सपेंडिचर है वो कम हो यानि कि प्रेवेंटिव मेडिसन पर जो दे रहे थे कि बिमारी हो इना यहां पर बिल्कुल आपने यह बहुत ही रोचक बात क यह कहां तक सही है आयरवेद में साइड इफेक्स बहुत कम होते हैं पर फिर भी मैं इतना कहूंगी कि आप किसी भी चीज को बिना डॉक्टर की सला के मत लीजिए इवन मैंने देखा है आज कर लोग अपने आप जाते हैं स्टोर पे अलो विरा पीना शुरू कर देते हैं अलो विरा से हैवी ब्लेडिंग होती है तो आप सोचिए जिन लेडिस को पहले ही प्रावलम है और वो अगर अलो विरा पीती है बिना वैद्दे के परमर्ष के तो उसके कितने साइड इफेक्स उनको भुगतने पड़ सकते हैं तो किसी भी चीज को आप अंडर एस्टिमे से रिलेटिड हो आप चिकित्सक के परमर्ष के अनुसार ही उसको लीजिए आयरवेद में सूपरज को उत्पन करने के भी तरीके बताएगा है सूपरज मा यानि अच्छी प्रजा यानि एक अच्छा बच्चा कैसे हो सकता है इसमें कुछ तिथियां ऐसी मेंचन है जिसमे आपको मेटिंग नहीं करने चाहिए आपको कंसीव करने के लिए वन ट्राई भी नहीं करना चाहिए तो आपको कैसे वह सब करना चाहिए कि एक अच्छा सूपरज आपका उत्पन हो जिससे हमारा समाज जो है एक अच्छा समाज बनेगा तो अभी हमने बात की कि जिस सरह से कौन सी natural urges हैं जो हमें रोकनी चाहिएं, कौन सी natural urges हैं जो हमें नहीं रोकनी चाहिएं और आपने बताया कि Allopathy के side effects भी होते हैं और Ayurveda चिकित्सक के परामर्ष के अनुसार अगर हम लेंगे तो उसके side effects भी नहीं हम देख पाएंगे और इसी के साथ में ये भी जाना चाहूंगी कि क्या Ayurveda में खान पान का भी बहुत महत्व होता है या फिर किसी diet को हमें follow करना चाहिए आइरवेद में कुछ main main चीजे मैं आपको बता रही हूं diet से लेटर जैसे एक दही है आजकल बहुत trend है probiotic curd लेने का या frozen curd लेने का frozen curd में उसके bacteria सारे मर जाते हैं तो जिस bacteria के लिए हम दही को खाते हैं मतलब healthy bacteria अंदर ingest करने के लिए वो तो पहले ही सारे खतम हो चुके हैं तो frozen curd अगर आप खा रहे हैं तो taste के लिए खा रहे हैं तो उनको दही नहीं खाने चाहिए और नॉर्मली भी जो लोग दही खाते हैं रूटीन में उनको दही मिश्ट्री आमला देशीगी यह शहद इनमें से कुछ भी एक चीज थोड़ी सी डाल के उसके बाद दही खाने चाहिए जो तक्र है यानि कि जो चाच है आजकल की लेंग्विज में यह बहुत ज्यादा फाइदेमंद है इसको अमरित माना गया है अईरवेद में आप डेली दुपैर को लीजिए एक तो यह इतनी गर्मी से रहत देगा आपको और पाचन शक्ती बहुत इंप्रूव होती है तक आपको और बता दूंगी इसे इतनी गर्मी में आप लोग कोल ड्रिंग्स या इसक्रिम्स की बजाए अगर गुंद कतीरा ले आम पना ले या जल जिराद ले यह जो यह शिकंजवी ले निम्बो की नेचुरल ड्रिंग्स आपको ज्यादा थंदक प्रवाइड करेंगे जो भी गर्मी लग रहे है तो मम्मी कोल ड्रिंगर फ रिज में होनी ही चाहिए तो आपने अपने अप्छा उप्शन बताया है कि हम नीमू की शिकंजी हो सकती है चाज बदा सकती है तो इस गर्मी भरे मॉसम में भी हम ठंड़ का एहसास अड़ में जो शरीर है उसको झाथ सकते हैं और मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगी दालों में मूंग की दाल सबसे श्रेश्ट है दूद के बराबर फाइदा करती है यह मानलोगी जी को दूद नहीं डेजेस्ट होता जी तो मूंग साब दाल का अगर सेवन करता है तो उसको उसके जो कमी है किसी भी दूद के कंटेंट्स की वो नहीं होगी यह अरवेद के अकॉर्डिंग ली इतनी ज्यादा फाइदेमंद है उड़त की दाल सबसे कम पाइदेमंद है लेकिन जैंट्स के लिए अच्छी है यह वैसे रुटीन में अगर इसको देखा जाए बहुत ज्यादा लोग दाल मखनी खाते है तो इसलिए उसको थोड़ा सा कम सेवन कीजिए तेल जो है दिमाग के लिए बहुत अच्छे हैं लेकिन तेल का तेल दिमाग के लिए अच्छा नहीं होता मालिश के लिए अच्छा है लेकिन अगर उसको ब्रेन टॉनिक माने तो तो तेल है तेल का तेल नहीं हर एक चीज की तासीर बदल जाती है जैसे आप धहीं खाते हैं तो बहुत अच्छी बहुत नुकसान दायक है तक्र पीते हैं तो बहुत ज़्यादा फाइदे बंद है तो इसलिए तासीर आप कुछ चीज़े से मैं आपको बतारी हूं गेहूं है यह बहुत ज़्यादा पॉस्टिक है ल मूली के बाद दूद नहीं पीना चाहिए आपको लहसून अगर आपने बहुत ज़्यादा खाया है तो इसके साथ भी आपको दूद नहीं लेना चाहिए मतलब वो खराब करता है और इसी तरह से जैसे देश के कोर्डिंग लिया में खाना खाना जैसे हम क्लाइमिट में रहते हैं जैसे बहुत ठंडे देशों में जो रहते हैं उनको ओईली और थोड़ा हैवी फूट ज़्यादा बेटर रहेगा और जो बहुत गरम देशों में रहते हैं उनके लिए लाइट और बहुत ठंडी तासीर वाला खाना जो है वो फायदे मंद होगा अच्छा जब हम ठंड होती है तो हमें आइसक्रीम खाने का बड़ा मन होता है तो ठंड के मौसम में ठंडी चीजे खाना क्या ये सही है नहीं ये सही नहीं है इसलिए सत्तू जो है वो कभी विंटर्स में सजेस्ट नहीं करते हैं क्योंकि बहुत ठंड होता है उसको हमेशा समर्ज में ही लेना चाहिए और आपको खीर के बाद कभी सत्तू नहीं लेना चाहिए ये एक रॉंग कॉंबिनेशन है कुछ फूड के ऐसे रॉंग कॉंबिनेशन लोग कंटिनियू से लेते हैं जिसकी वज़ासे बॉड़ी में टॉक्स डिपोजिट ह हो जाते हैं और फिर बाद में वो किस डिजीज की फॉर्म में निकल कर बाहर आते हैं जी बिलकुल और आज आपने जो कॉंबिनेशन बताए हैं मुझे लगता है कि ये काफी अच्छे कॉंबिनेशन से क्यों को पता नहीं होता है कि हम क्या कॉंबिनेशन खा रहे हैं और इ काफी लाब दायक भी सिध होंगे. अगला जो प्रशन में आप से करना चाहूंगी। वो ये है कि जिनकी दिन्चरिया जो है वो इतनी श्मास्माइज नहीं होती है। उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी। जिनकी दिन्चरिया नहीं है era कोशिश करने की जितना भी हो मैनेज कर सकते हैं वो इस दिन चर्या को फॉलो करें और दूसरा अपना खाना घर का खाएं जंक फूर्ट बहुत ज्यादा खाते हैं जो नाइट शिप्स करते हैं वी प्योज बगरा में जॉब करते हैं उन्हें की दिन चर्या ज्यादा अन्यमित होती है तो जो आपना खालीजिए वाटर इंटेक कीजिए और योगा अवगरा को जरूर इंटूर कीजिए ताकि जो आप गलत डाइट भी ले हैं व्यायाम से जो लोग व्यायम करते हैं उनको काफी हद तक पच पच भी जाती हैं एक और चीज में बताना चाहूं की डाएट आपको आपको एक मेंशन है एक में बुक्स में हरिदे वृद्ध खाना नहीं काना जी हम लोग क्या करते हैं कि कहीं लोग कुछी जी पसंद दे हैं तर यह हम फोर्च करते हैं नहीं बहुत फादे मन्दा इसको आप खाओ जी बिल्कुल बिल्कुल भई आज़ कर वाज़ आज़ इसके बारे में आपको बताना चाहूंगी युवा पेड़ी को स्पेशली बताना चाहूंगी कि उसको आप मौडिफाई करवाईए आप कंटेंट्स वही रखिए तो आप लेकिन वो कंटेंट्स आपके अंदर जाएं लेकिन वो चीज दिखने में आपके लिए रोचक हो और आप उसको खा पाएं इसको ऐसा कंवर्जन कीजियो उसका कि वह दोनों काम हो जाएं आपका हर्दे विरुद भी ना हो यानि कि आपके रुची के नुसार हो आपका खाना और वो हेल्थ के अकॉर्डिंग ली भी हो जी बिल्कुल क्योंकि कहते ना जो दिखता है वो भ प्रवब्लम है और जिसको ज़या डाइट चाहिए बहुत लाइट सा और बिल्कुल खाना ले रहे हैं कुछ लोग बहुत ज़या रहता हो कि यह उनको हाना चाहिए और दूसरा उनको इनको घॉल नही है उसके बावजूद भी गलत यह तो अपने जैसे हमारा डेटिव सिस जा हमें योगा अभ्यास करना चाहिए, अपने शरीर को देखते हुए, अपनी डाइट को देखते हुए, हमें कैorte करना चाहिए, तो जो युवा पीडी इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहती है, तो तो अगर आप आयरवेद को अपना करियर अपनाना चाहते हैं, तो इसमें आप B.A.M.S. कर सकते हैं, उसके बाद M.D. कर सकते हैं, पी-च.D. तक कर सकते हैं, रिसर्च पेपर्स लिख सकते हैं, आप अपना क्लिनिक चिला सकते हैं, गौर्मेंट जॉब में जा सकते हैं, बना दी है इसमें इसी को प्रोग्रेस करवाने के लिए जी बिल्कुल जैसे कि आपने बताया कि करियर की संभावना यह तो बहुत है लेकिन अगर कोई शिक्षा प्राप्त करना चाहता है तो कोई ऐसे सरकारी संस्थान जिनका आप उले करना चाहेंगी तीन में सरकारी है हमारे जैसे एक जामनगर है जामनगर में गुजरात अयरुवेदिट इनस्ट्री ऐसे ही जैपुर में है नेशनल इंस्चूट ओफ आयरवेदा ऐसे बनारस हिंदू इनस्ट्री में भी आरवेद का बड़ा कॉलेज है और इसमें पीजी भी है और भी कहीं कालीजिश है म संभाबनाएं बहुत हैं तो जाते जाते आप हमारी युवा पिरी को क्या संदेश देना चाहेंगी मैं युवा पिरी को संदेश कि अगर आप ज्यादा समय तक अपने यूध को मेंटेन करना चाहते तो आप इस पूरी दिन चरिया को फॉलो कीजिए जंक फूर्ट छोड़ देजिए और आज कल लोग करियर को छोड़के कुछ गलत अक्टिविडेज में जल्दी लग जाते हैं उनको छोड़के अपने करियर में ध्यान दीजिए और एक अच्छे समाज का निर्मान कीजिए क तो आप हमारी स्टूडियो में आई और इस महत्वपून विशे पर हमसे बात चीत की इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद तो दोस्तों आज हमने एक ऐसे ही महत्वपून विशे पर बात की कि किस तरह से आयुरवेद से हम अपने जीवन में सुधार ला सकते हैं तो अगली बार फिर से हम एक ऐसे ही महत्वपून या फिर कुछ अपनी जिन्दगी के आसपास से जुड़े हुए विशे पर हम बात करेंगे तब तक के लिए अपनी दोस्त रितिका सैनी को दीजिए इजाज़त नमस्कार